बिंडी की सबजी आम तोर पर सभी वहत चाव से खाते हैं क्योंकि ये हरी सबजी स्वास्थे के लिए बहुत गुंकारी भी है स्वास्थे लाब के लिए अक्सर डॉक्टर भी अधिक से अधिक हरी सबजीयों का सेवन करने की सलाह देते हैं हरी सबजियों में भिंडी का अपना विशेश स्थान होता है क्योंकि भिंडी में वसा, प्रोटीन, कार्बोहाइड़, कैशियम, फॉसफोरस, पोटेशियम, लोह और तामबा आधी तत्वा पाए जाते हैं लेकिन इतने लाव होने के साथ इसको अगर सेवन करने में सावधानी ना बरती जाए तो ये बहुत नुकसान देह भी साबित हो सकती है कुरकुरी भिंडी, फ्राइ भिंडी, भर्वा भिरी ये सब हम अकसर घरों में बनाते हैं कई बार भिंडी के साथ हम दूसरी भी सबजी बनाते हैं लेकिन भिंडी के साथ करेला कभी ना बनाए क्योंकि करेला भिंडी के साथ खाने पर उसका बहुत खतरनाक परिनाम का सामना करना पड़ सकता है अगर आपने भिंगी की सबजी खाने के तुरंद बाद करेले की सबजी खाई तो इससे आपकी मौद भी हो सकती है दरसल करेला और भिंगी साथ में खाने से शरीर में नकारात्मक क्रिया होने लगती है और इससे शरीर में जहर फैलना शुरू हो जाता है ये जहर खाने के थोड़े समय बाद रक्त में घुल के पूरे शरीर में मिल जाता है और इससे इंसान की मौत तक हो सकती है आपको बता दे ये जब साथ में पेट में जाते है तो एक विशेश प्रकार की क्रिया करते है जो शरीर में जहर बनाती है अगर आपको हमारा ये विडियो अच्छा लगा हो तो प्लीज इस विडियो को लाइक कॉमेंट और शेय कीजिए ऐसी ही और रोचक खबरे देखने के लिए सब्सक्राइब कीजिए हमारे चैनल को थांक यू